हलो मेरा नाम डॉक्टर धीपक क्याईकर है और मैं एक सेक्याट्रिस्ट, हिप्नो थेरेपिस, सेक्सोलोजिस्ट, एनलपी ट्रेनर, डिय अदिक्षिन स्पेस्चेलिस्ट हूँ और एक कोच हूँ मैं आज आपको बताने वाला हूँ, स्टाटरिंग, स्टैमरिंग या हकलाने का घरे लूपचार उसके बारे में मैंने पहले इसके पहहले दो वीडियो डाले ह Alle है, इसमें मैंने हकलाने के बारे मिता हुआ है लाने का इलाज सम्मून के माध्यम से, मतलब हिपनोसिस के माध्यम से, हिपनोडिजम, सेल्फ हिपनोसिस के माध्यम से, या NLP टेक्निक के माध्यम से होता है, कावी सारे लोग मुझे पूछते हैं कि हमको घर में बैटे-बैटे बताओ क्या इलाज करना है, हम नहीं आ सकते आ एक दम शितिल अवस्ता में बैठने का है और ऐसे कलपना करने का है कि मैं लोगों के साथ में बातचित कर रहा हूं और बार बार इतना clear visualization कि अपन लोगों के साथ में बातचित कर रहा है लोग क्या बोल रहे हूं? उनकी आवास सुनने का है मैं खुद क्या बोल रहा हूं? तो मेरी आवास सुनने की है मतलब अपनी आवास सुनने की है और actually यासा हो पूरा picture यासा है एक movie अपने सामने खड़ा करने का है तो यह बार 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 यह practice करने की दूसरी practice है हो सकती कि आयने के सामने खड़ा रहना और आयने के सामने खड़ा रहे के आयने में जो आदमी दिखता है उसको बिना ख़लाते हुए बातचित करना तीसरा उपचार या तीसरा उपाई है हो सकता है कि घर के लोगों को सामने बिठाना गर के लोग भाई बैन बच्चे माँ बाप जो भी कोई होंगे सामने बिठाना समझो कोई भी आप अकबार पढ़ते हो अकबार एक पुरा पेश पढ़ लेना और अकबार पढ़ने के बाद में उनके सामने जाके बिना देखे वे उनको समझा के बताना फिर नेक्स्ट बच्चे काफी आते हैं कि जो बोलते हम क्लास में बोल नहीं सकते या जो टीचर बोल दे उसका हम जबाब नहीं दे सकते तो मैं बोलता हूँ पहले टीचर को जाके बोल दो क्यों मुझे यह हक लने का प्राबलम है और आप जान बुछ कर मुझे क्लास में सवाल पुछो लोग हसेंगे बच्चे हसेंगे हसने दो आज बापको हसेंगे कल आप जब अच्छा बोलना चालू करेंगी ना तो वो रोएंगे तो क्लास में भी यह प्रैक्टिस करना है लोगों के साथ में जान बुछ कर बात करना और प्रैक्टिस करना और जब लोगों के साथ में बात्चीत कर रहे है हकला रहे तो वो प्रैक्टिस करना है कि अपने एकदम हितिर अवस्ता में एकदम रिलाक्स अवस्ता में और खु नि में पाइट करने केई। घर में बैटे बैटे पेड़े अए टेबल के ऊपर आप ने कोई pen मगरे लिया, और ऐसा टक, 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 टक , ऐसा एक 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 घॉ एक आएसा मारते जाना है आवाज करते जाना है तक-टक और जैसा यह तक-टक का आवाज करेंगे उसके साथ में एक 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 शब्द शान्त इसे आराम से बोलने की प्रैक्टिस करनेगे सबसे बेस्ट जो है वो घर में बैटे-बैटे विजुलाइजेशन करना कि जैसे भी मैं लोगों के साथ में बात्चीत कर रहा हूँ बिना अकल आते हुए और एकदम रिलाक्स अवस्ता में बात्चीत कर रहा हूँ जो मैंने पहले बाता है वो यह आप करेंगे तो डेफिनेटली अपको पक्का फायदा होंगा और नहीं फायदा होंगा तो NLP techniques है मेरे वरक्शॉपस है Hypnosis का वरक्शॉप है, Self Hypnosis का वरक्शॉप है तो जरू अटेंड कीजिएगा और अपने आपको एक अच्छा वक्ता विया आप तयार कर सकते हो देखो आप जैसे काफी लोग होंगे कि जो ये वीडियो देखने के लिए उस्सुक होंगे काफी लोगों को ये प्राबलम है तो आपके संपर्ग में जितने भी लोगोंगे उनको ये वीडियो शेर कीजिएगा आपको अच्छा लगे तो जरू सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेर करो ताकि मेरा ऐसा मानना है कि ये पूरे दुनिया में लोगों को ये प्राब्लेम से मुक्ती मिले लोग अच्चे हो जाए, कमसे को हमारे देश में लोग दिखते हैं वीडियो तो उनको ये प्राब्लेम से मुक्ती मिलना चाहे, तो जरूर शेर कीजिएगा, थैंक्यू बेरी मच्ट